बोट मुतासिर हैं और जो आटो ड्राइवर्स अकसर एजुकेशन कम होता है तो लोगों को अवेर्नेस लाने का और उनके साथ उनके परेशानियों में उनके घरेलों मसलों में उनके होसला अफजाई करके उनका साथ देने का यह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आटो ड्रीवर्स असोसेशन तरफ से हमारे शेख खामद साथ, बहुत अच्छी है, और बहुत अच्छे चे प्रोग्राम कर रहे हैं, और बड़े-बड़े शक्सियतों को बुला के आटो ड्रीवर्स को अच्छी इदायत यह कर रहे हैं, बट जयादातर शिकायत आटोमाला सी होती है पैसेंजरों की कि वो अकसर जहां बुलाते हैं नहीं जाते हैं और अकसर मिटर डालते हैं नहीं और फिर जयादा पुर्पाई से दिमांड करते हैं यह अकसर कंपलेंट्स हैं अब सोसाइटे में तो यह चीजें होते रहते हैं बट जितना चाहे जो ट्रस्ट जो काम कर रहा है और अमारी पॉलिस भी इसका साथ दे रही है जितना चाहे उनको अवेर्नेस लेके आना है उनको और यह बताने की ज़रूरत है के लोगं की सर्विस करो एक प्रफेशनल अप को सर्विस चाहते हैं तो आप उनको सर्विस मोटो से आप उनके पास जाएं मीटर डालें और वो अगर कुछ आपको ऐसा लगता है कि रिटन में हमें खाली आना पड़ता है तो उनको पुछी तो होई 10-20 रुप एक्स्ट्रा वो खुशी सी दे दे देगे लोगं कोई पै चीज़ोटे मिल्ड़ से बरकत नहीं होती और ऊच्वी किसी के दिल दुखाने से किसी के साथ जायरती करने से पैशे चीछने से बरकत नहीं नसीब होती और तरकी नहीं होती यह सब चीजां उनके दिमाग में डाले तो थोड़ा असर होगा और उनका ख्याला चेंज कर देंगे उनके लिए भी प्रोग्राम सुने चाहे हैं उनकी ट्रेनिंग के लिए वहाँ, उनके लिए और थोड़े प्रोग्राम की जरुरूरत है और उनको कॉंसेलिंग की जरुरूरत है उनको तोड़ा इसब चीजा उनके मैंड में दालो कि तुम ज़्या पईसा जल्दी शौट थे मैं अमीर हो जाए उनके नहीं होता अलाओ ताला सुर्ण का मालिक है अर चीज देख रहा है वो वहर चीज को माइना कर रहा है मालिक जिसके लिए तुम सोसाइटी के लिए आप नुमाहिंद की आप ड्राइवर ओल के अपकी बहु ले लो उसमें बरकत है बस उसे हम उनके साथ और ज्यादती करेंगे और उनके मजबूरी का फाइदा उठाएंगे तो उपर आला नाराज हो जाएगा जब वो नाराज हो जाएगा तो हमारे लाइफ को इमाने नहीं रखती और हम बरकत का हमें हैं उम्मीद नहीं लगा सकते बरकती की तो यह सब भूट चीजा है हमारे शेख आमोज साब बोट अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स कर रहे हैं मैं यहीं चाहता हूं कि और थोड़े उनके लिए प्रोग्राम्स करें जहां से उनकी थोड़ा में तबदिल हो लोगों का आटो ड्राइवर्स का वो भी प सब दिल लाके लोगों की सर्विस करें तो सोसेटी भहूत रामराजी जी से हमरी सोसेटी हो जाएगी सब खुशालिया जाएगी सुब लोग खुश हो जाएंगे यह जो लोगां के महीं में है आटो अले नहीं आते आटो अले सताते हैं यह थोड़ा उपीन थोड़ा इस इस भी हमें आरे हैं कि वफदार अटो ड्रीवर से जिन्हों ने कितने वैलिवल से लेकिजा कि वापस कमिश्णर को सोंपा है पैसेंजर के मोबैल अगर रखके भूल जाते हैं तो वह आपस वोग दिये सो बोट इंस्टेंस भी है वो भी खुशी होती है पट अक्सर ज अच्छे काम कर रहे हैं और उनका जो बर्डन है उस बर्डन को कम करने की बहुत कोशिश हो रही है उसके साथ-साथ थोड़े मॉरल टेचिंग उनके मैंड में डालो तो समाज का बहुत अच्छा फाइदा होगा है शुक्रिया अब बरकात हो मैं डक्टर रिहान बेक आज बस यतना करना चाहता हूं कि हमारे जिन्दगी में ये मसले मसाइल हमेशा मरते दम तक रहते हैं ये खितम नहीं होते हैं लेकर इस तरह से आप लोग मिल के एक अससेशन मुला के लड़ेंगे तो मसले मसले हल होते हैं हर मसले हल है तो मुझे बहुत खुश ही कि ये आट और मेडिकल का ये करना चाहता हूं कि गवर्मेंट में जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए फ्री इंशुरेंस है इस तरह आप लोग भी गवर्मेंट से ये बात कहला के फ्री इंशुरेंस कर देना कि कोई आट और उसकी फैमिली कोई बीमार पड़े तो हकुमत के गवर्मेंट के कोई हास्पिन में उसको पुरा फ्री ट्री मेंट ना चाहिए ये ये करना है और दूसरा ये वाटस अप के जरिए नए टेकनलोजी के जरिए मुसलमनों आट्रवर्स में जो है अच्छे अखलाख की तर्वियत और जो है जो टेंशन है उसके जंगल से जल से जल निकलना और उनकी माली हालाद इंपरू होना अगर आट्रवर्स की माली हालाद इंपरू हो गई तो उनके बच्छे बच्छे अपड़ेंगे और तबीत का भी मसला हो जाएगा सहत का भी मसला हो जाएगा तो मैं शुकर अगजार हूँ शेखमास साब कर तो इन लोगों को रोज वाटसप में कुछ जैसे मैसेज भेज़ते रहेंगे जहां प्याटर रेवर्स का जो अच्छा यह बरता रहा हो दिखाते रहेंगे तो उनको भी जोशाएगा हम भी ऐसा करेंगे तो और एक हमारे तरफ से हम यह कहना चाहते हैं कि जो आगर बेलोजगार हैं तो हमसे राविटा करें हमारे पास एक स्कीम है राविटे का जिसमें हम नोजवानों को थोड़ा नोकरी दिलाते हैं यह श्वाजिनगर में है राविटा ग्रूप बोलके तो हम राविटा करने से हम लोग उनको नोक्री दिलाई है डक्टर रीहान बेग बोरिंग हास्पिटर मुसलसल पिछले तीस ता पैंटीस सालों से टीप सुल्तान शहीद रहमत अल्लाले का तामीर करदा समर पैलेस जो आलबर्ट विक्टर रोड पर वाणी विलास के मखाबिल में वाखी है मुसलसल कई प्रोग्राम हमने टीप सुल्तान शहीद रहमत अल्लाले की सालगिरा शहादत और उर्स के मौके पर सीरी रंग पटना में एक दिन खबल यहां उर्स का भी तखरीब मनाया है कई महमाना ने खुसूसी को मदू किया जिसमें कनड़ा चड़िवली श्री वाटाल नागराज को और टीप सुल्तान एक तावाड दिया गया तीन आईपियस अफसरान से हमने सिल्सिला शुरू किया दो हजार चौदा से आईपियस उल्फत हुसें साब श्री बी गोपाल हसुर साब और हिच्टी सांगलियाना साब हिंदू मुस्लिम हिसाई टीपू सुल्तान एक तावाड यह एक तावाड जो है वहां पर उल्फत ह अईपियस अफसरान जो ही वहां पर आए और रावाड को खुबलते हुए दादो तहसीन भी दी और उन्होंने अच्छे पैगामाद भी दिये जिंग आज़ादी के अवली मर्द मुझाहिद आजम हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुलाले के बेश बहा खुर्बानिय खिदमात अंजाम देने वाले और इनसानियत के लिए बहतरी अपना खुर्बानिया पेश करने वाले और इनका सिलसिला जारी रखते हुए इनसानी खिदमात को जारी रखा है ऐस एक अजीम शख्सियत जनाब वली बाशा साहब असिस्टेंट कमिशनर आफ पोलीस बैंगल हैं ऐसी हैं कि यह जो ही छुपे हुए ऐसे खिदमात अंजाम देते हैं हमारे डाक्टर साहब भी वहां पर जितने भी मरीज जाएं बिला तफरीक और मजहब और मिलत के सबको जो है दिन भर मैंने बोरिंग अस्पताल में जो है इनको मैं देखा दोहजार तेरा में जनाब डाक्टर लिहान बेक साहब को चूंके मेरी वालिदा फैजन निसा साहबा वहां जेर इलाज थी और उसी आस्पताल में इंतेखाल कर गई ये एक महिना में वहां मुसलसल इलाज ये वहां वालिदा का चल रहा था तो डाक्टर लिहान बेक साहब को मैं खरीब से देखा कि क नहीं वो जो है मुश्किल से जाकर खाना खाते हुए देखा है लोगों ने इनको या फिर जो है बैटते हुए बैटते नहीं है तकरीबने चौदा गंठे टेम सुबह आ गए तो रात भर तक भी कोई गरीब है मुफलूक है परेशान हाल है अपने जाती सराफ से भी खर्च क करके उसकी मदद करना और खरीबों की ऐसे मरीज़ों की मदद करना उनको एक सही रहा बताना और इलाज मालीज에 के लिए उनको जो है रहनुमाई फरमाना यह करते है यहीं खिदमात मैंने खरीब से देखा है और जमाने से मैए कि पिछले कई सालों से दि-बैंगलू राट और कुल ही जमयत वस्विया और मशायख अखिला करना टका सूफी संतर संगा ये सब हम लोग तमाम मिलजूलकल खौमी एक जहती के प्रोग्राम यूनिटी प्रोग्राम और इनसानियत के लिए अमन भाईचारगी के लिए फरोख देने वाले प्रोग्रामों का अंजाम देते अजिए अजिए को सुल्ताने एक तावार दे विए अजास पेश किया थेश खौमी तरीश प्रोग्राम को कुछ ना कुछ करना वस सही रास्ते पेलाना उनके बच्चों को अच्छी तालीम होना उनको मेडिकल होना इसलिए हमार एक तरफ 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 से तकरीबन पचीस तर तीस लाग अजमी इसमें पल रहे हैं ड्रेवर हमारे को फाल रहा है हमें हमारा क्या है ड्रेवर हमना पाल रहा है ते अजम्यां को टिंकर, पैंटर, लाइनर, फैनेंसर, मेकानिक, बजाच कंपनी वाला, डिलर्शिपा, सब डिलरा, सब मिलाई तो उनके फैमिल्यां को लिए तीस लाग से करीब अजम्यां को उनों बेंगलोर के अंदर एक इ हमें तो जो कोशिश करना कर रहे हैं, उनके वास से क्या क्या करना कर रहे हैं, स्कलरशिप दे रहे हैं, मेडिकल दे रहे हैं, उनके लिए उनके लिए उनके लिए दुसरे छोटे मूटे सोहलत हमारा हाथ से जो भी हो रहे हैं, वो कर रहे हैं, तो ज़रूवत की चीज़े कभी ड्रेवर के फश्ट यह रहना नहीं। अब हमें देके सदे हादे इस्टे अन्हाव करना अपन गुड्रमाेंट पो एद देना, आप गर्ण मेठीग मेठेना हैं Cum La Do पर किई सवित्रे कि विटह tes आठ हमें सब मिलें और खाड़ कि उत्खा लूटिय। सबी जिलासा देते हैं, करेंगे कुछ ना कुछ करेंगे बोलके, दो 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 में चले आती है, पॉलिटिशन इच बिगड़ी है, क्या करना भी नहीं हो रहा है, तो तकलीफ यती है ट्रवर को, सुबह से शाम दगा उन्हें ये ट्राफिक में वो ये इसमें गाड़ी चला के चाम को घर को जाता है, शुकुन नहीं उसे, भाड़े देको तो 6,000 रुपाय, 7,000 रुपाय, घर का भाड़ा रहता है, उन्हें कमा को बच्यां को पालींगा क्या, दुसरे चीजां से हुईंगा क्या, उन्हें फिर हो के सामने बढ़ींगा कैसा, इस सब इसे, गर्मेंट भी हमें क्या चाहरे, गर्मेंट भी हमार उपर खायल करको इस चीजां को लेको, दोरा उन्हें को मदद पोंचाए तो होत अचाहरे, शुकुन आपकानाद, शेखामर्त, थेक्सुन नो, वैस्पेस्जेंटो, मुन इनन जपा, गवडान तंतना नेसरो, न अआट बेड केगला उठ वेकेगला ईंतना उपर उपरख गेज़ प्रत्यजाग, अपरओ चेहलाना उन्तों नब्यूर यद तो होत अचाहरे, प्लत्ये ओंद़ चेहलता उदिए वे नमनागे सइट कोड़िये, इननंकोड़िये, इंसुरेंस माड़िये, गुर्मेंट यह अब्रोड को वंताओ मुदिन नंजब परोडर उन्था